आओ गठर बनाए मीनू तुम कहां जा रही हो हम खेतु में जा रही है तुम भी हमारे साथ चलो गग क्या कर रही है वह लखडियों का एक गठर बना रही है देखो उसने दस लखडियों का एक गठर बनाया है दस लकडिया आओ, हम भी लकडियों का गठर बनाए मैं भी कुछ लकडिया लाओंगा राजा तुम भी जा के कुछ लकडिया लाओ अच्छा, पहले दस लकडिया निकालो आओ, अब गिने एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ नौ तस ये दस है आओ, अब गठर बनाए हम यह कैसे करेंगे? तुम मेरा रबर बैंड इस्तमाल कर सकते हो आओ, इन लकडियों पर रबर बैंड लगा दे अब हमारे पास दस लकडियों का गठर है मीनू, आओ, अब कोई और दस चीजें गिनते हैं अच्छा, अब उन मौसी को देखो उनकी टोकरी में केले हैं आओ, दस केले गिने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस देखो, इस गुच्छी में दस के लिए हैं धन्यवाद मौसी देखो, मैदान में बहुत सारे फूल है मुझे दस फूलों का एक गुच्छा बनाने दो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, मीनू यह तुम्हारे लिए है धन्यवाद बस, तुम बहुत प्यारी हूँ ओ, तुम मेरे लिए क्या लाए हो राजा तुम बहुत प्यारी हूँ उसके पास मेरे लिए बहुत से गुबारे है मुझे दस का एक गुच्छा बनाने दो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस देखो, यह दस गुबारों का एक गुच्छा है कुछ और बच गए है क्या मैं इन्हें गिनू चीनू ओ, नहीं, नहीं, दूर हटो बास तुम इन्हें फोड दोगे यहां, एक, दो, तीन, चार चार गुबारे बच गए है तु हमारी गुच्छे में दस गुबारे है चार गुबारे बच गए हम इसे एक दहाई और चार इकाई भी कहते है ओ, वह क्या है मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे आओ, अब घर चले पिता जी, हमारे लिए नया बोड लाए है मैं उस पर लिखकर तुम्हें दिखाता हूँ आओ, आओ, आओ चल्दी आओ, राजा आओ, अब घर चले ओ, इस बोड को देखो यह बढ़िया है धन्यवाद पिता जी चल्दी, चल्दी अब मुझे बताओ कि यह कैसे करना है आओ, दहाई लिखें आओ, अब एकाई लिखें हमने दस गुबारों का एक गुच्छा बनाया बस हमने कितने गुच्छे बनाए एक गुच्छा तो हम यहाँ एक लिखेंगे यह हुआ एक दहाई ओ, यह ऐसे है दस गुबारों का एक गुच्छा बिल्कुल ठीक हमारे पास अब और कितने गुबारे हैं यह चार गुबारे और तो आओ, यहाँ चार लिखें यह हुआ चार रिकाईया अच्छा, अब मुझे पता चला चार रिकाईया मीनू अब मुझे पता है यह एक दहाई और चार रिकाईया है आओ, मेरे फूलों से भी ऐसा ही करें हाँ, हम करेंगे मैदान में पहुत से फूल थे तुमने दस फूलों का एक गुच्छा बनाया है यहाँ कितने बच गए यहाँ छे फूल बच गए हैं तो हम कहते हैं एक दहाई और छे इकाईया यह ठीक है बार तुम अब समझतार हो गए हो मगर तुम अपनी बिनभिनाहट से मुझे तंग करते हो देखो, जमीन पर बहुत से पत्ते हैं आओ, दस का एक गठर बनाए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस देखो, मैंने याद दस पत्ते रखे हैं यहाँ एक और पत्ता पच गया दो यह हुआ, एक दहाई और एक इकाई यह है, मुझे लिखने दो एक दहाई और एक इकाई देखो, एक दहाई और इकाई मिलकर हुए ग्यारा यहाँ कुल ग्यारा पत्ते हैं हाँ, दस पत्तों के साथ एक और पत्ता यह हुए ग्यारा पत्ते बिलकुल ठीक बस दस जमा एक बराबर ग्यारा देखो, मुझे एक और पत्ता मिला तो यह हैं दस पत्ते और दो और पत्ते मतला एक दहाई और दो एकाईया मिलकर बने बारा ओ, तो दस जमा एक दो पराबर ग्यारा आओ, अब इसी करें मीनू रुको, रुको, मैं बताऊंगा दस जमा दस बराबर ओ, ओ, मुझे नहीं पता दस जमा दस क्या होता है बराबर दस दस ओ, बाज, तुम्हें कुछ नहीं पता यह बीस है दस जमात, दस बराबर बीस बीस? हाँ, यह बीस है देखो, यहाँ पत्तों के दो समू है इसमें दस पत्ते हैं और इसमें भी दस पत्ते हैं इधर देखो बाज तो यहाँ दो दहाईयां और शून्य एकाई है तो बीस जमात, शून्य बराबर बीस ओ, यहाँ शून्य काई है दो दहाईयां मतलब बीस अब मुझे पता है रुको, आओ, अब इसी करे मैं एक संख्या लिखोंगी चीनू, क्या तुम दहाईय और इकाई लिखोगे? तैन तिस हाँ मीनू, तीन दहाईयां और तीन एकाईयां इन दहाईयां मतलब तीस तो तीस चमात तीन बना तैन तीस मीनू, क्या मैं भी यह करूँ? अच्छा, अब मैं तुम्हें एक संख्या देती हूँ चववण बराबर चववण अब मैं संख्या लिखता हूँ निन्यानवे मीनू, क्या तुम इसे करोगी? हाँ, यह हुआ नो दहाईयां जमा नो इकाईयां नो दहाईयां मतलब नब्भी तु यह हुआ नब्भी जमा नो बराबर निन्यानवे आओ, अब कंचों से खेले पहले कंचे गिने मीनू, तुम इसे गिनो बाज, तुम इसे गिनो मैं इन्हें गिनता हूँ मेरे पास एक दहाई के साथ चार कंचे और बच गए हैं तु मेरे पास दस जमा चार बराबर चोदह कंचे हैं मेरे पास एक दहाई के साथ पांच और कंचे बच गए हैं तु मेरे पास दस जमा पांच बराबर पंदरा कंचे हैं मेरे पास एक दहाई और सिर्फ एक और कंचा बचा है तु मेरे दस जमा एक बराबर प्यारा कंचे हैं आओ अब हम बचे हुई कंची गिने और उनकी समो बनाए मेरे पास चार है सीनू तुम्हारे पास पांच है और बस के पास एक आओ अब इने गिने मैं कंचे गिनूंगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस ओ, दस और तो ये हुआ दस कंचों का एक और समो बिल्कुल ठीक बास दोस्तों, तुम पत्ते, बीच, छोटी तहनिया, किताबे और सबजियां इकठी करके दस के समोहू बना सकते हो फिर तुम संख्या को गिन सकते हो इसमें बहुत मज़ा आता है क्या हम दहाईयों और एकाईयों में बांटे पच्पन बराबर पच्पन इकटर साथ बराबर इकटर अठासी आट दहाईयों जमा बराबर अठासी सेंतालिस चार दहाईयों जमा साथ इकटर बराबर सेंतालिस आट सट आट सट छे दहाईयों जमा आट इकाईयों बराबर अठासी बराबर अठासी बराबर अठासी उन्निस एक दहाईयों जमा नौ इकाईयों बराबर अठासी बराबर उन्निस आओ अब इन्हें मिलाएं तीस जमा तीन बराबर तैंतिस पचासी जमा छे पराबर चपपन असी जमा साथ बराबर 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 नब्बी जमा नो बराबर निम्यान वे साथ जमा पांच बराबर पैसट तीस जमा तीन बराबर तैंतिस पचास जमा छे बराबर चपपन असी जमा साथ बराबर चालिस जमा दू बराबर निन्यान वे साट जमा पांच पराबर पैसट अल्विदा उस्टू